नमस्कार दोस्तों, आज के हमारे वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इसके पहले वाले वीडियो में हम इसी के बारे में वीडियो बनाए थे, मतलब हिंदी में प्रथम कौन क्या है और पहली रचना इत्यादि के बारे में बनाए थे वीडियो, लेकिन उसमें बहुत ही कम प्रश्नों का संकलन हो पाया था। इस वीडियो में उससे अधिक प्रश्नों का संकलन हुआ है और इसी तरह के वीडियो हम आप लोगों को और देंगे अभी। तो चलिए देखते हैं क्या है हिंदी में प्रथम। तो उस वीडियो में जो था वो भी इसमें हम लिए हैं, प्लस इस उसके बाद और कुछ प्रश्नों का संकलन किए हैं। तो चलिए देखते हैं आगे। प्रश्न नंबर एक, हिंदी भाषा के लिए हिंदी शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने किया? तो उत्तर होगा शरफुद्दीन यज़दी, चौदह सौ चौबीस ईस्वी जफरनामा में। प्रश्न नंबर दो, हिंदी के प्रथम कवि कौन है? तो उत्तर होगा सरहपा। प्रश्न नंबर तीन, हिंदी की प्रथम रचना, तो उत्तर होगा श्रावकाचार, जो कि देवसेन ने लिखे हैं नौ सौ तैंतीस ईस्वी में। प्रश्न नंबर चार, हिंदी का प्रथम महाकाव्य, हिंदी का प्रथम महाकाव्य उत्तर हो जाएगा पृथ्वीराज रासो। प्रश्न नंबर पाँच, हिंदी का प्रथम महाकवि, हिंदी का प्रथम महाकवि कौन है? तो उत्तर हो जाएगा चंद बरदाई। प्रश्न नंबर छः, खड़ी बोली हिंदी के प्रथम कवि, खड़ी बोली हिंदी के प्रथम कवि उत्तर हो जाएगा अमीर खुसरो। प्रश्न नंबर सात, आधुनिक खड़ी बोली के प्रथम कवि, आधुनिक खड़ी बोली के प्रथम कवि कौन है? तो उत्तर हो जाएगा श्रीधर पाठक। प्रश्न नंबर आठ, खड़ी बोली हिंदी के प्रथम महाकवि, खड़ी बोली हिंदी के प्रथम महाकवि कौन है? तो अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। प्रश्न नंबर नौ, खड़ी बोली हिंदी का प्रथम महाकाव्य, खड़ी बोली हिंदी का प्रथम महाकाव्य उत्तर हो जाएगा प्रिय प्रवास, लिखे हैं अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध। प्रश्न नंबर दस, हिंदी का प्रथम सबसे बड़ा महाकाव्य, उत्तर होगा पद्मावत, लिखे हैं जायसी। जायसी का पूरा नाम है मलिक मोहम्मद जायसी। प्रश्न नंबर ग्यारह, हिंदी का प्रथम मौलिक नाटक, उत्तर होगा आनंद रघुनंदन, रचनाकार हैं महाराजा विश्वनाथ सिंह, सत्रह सौ ईस्वी के लगभग।
प्रश्न नंबर बारह, हिंदी की प्रथम आत्मकथा। उत्तर है अर्धकथानक। रचनाकार हैं बनारसी दास जैन, सत्रहवीं शताब्दी में, और पद्य रचना है। कैसी रचना है? पद्य रचना है। प्रश्न नंबर तेरह, हिंदी की पहली दलित आत्मकथा। तो हिंदी की पहली दलित आत्मकथा कौन है? उत्तर हो जाएगा अपने अपने पिंजरे, जो कि लिखे हैं मोहनदास नैमिसराय। प्रकाशन है उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी। प्रश्न नंबर चौदह, हिंदी की प्रथम जीवनी। उत्तर हो जाएगा दयानंद दिग्विजय। रचनाकार हैं गोपाल शर्मा। प्रकाशन वर्ष है इसका अठारह सौ इक्यासी ईस्वी। प्रश्न नंबर पंद्रह, हिंदी का प्रथम रिपोर्ताज। तो हिंदी का प्रथम रिपोर्ताज है लक्ष्मीपुरा। रचनाकार हैं शिवदान सिंह चौहान। प्रश्न नंबर सोलह, हिंदी की प्रथम कहानी। हिंदी की प्रथम कहानी कौन सी है? तो उत्तर हो जाएगा इंदुमती। रचनाकार हैं किशोरी लाल गोस्वामी। नोट, आधुनिक शोध के अनुसार एक टोकरी भर मिट्टी। आधुनिक शोध के अनुसार प्रथम कहानी कौन सी है? एक टोकरी भर मिट्टी। रचनाकार हैं माधव राव सप्रे। एक टोकरी भर मिट्टी के रचनाकार हैं माधव राव सप्रे, जो कि आधुनिक शोध के अनुसार इसको, इसी को ही प्रथम कहानी माना जाता है। प्रश्न नंबर सत्रह, हिंदी की पहली वैज्ञानिक कहानी। तो हिंदी की पहली वैज्ञानिक कहानी कौन सी है? तो उत्तर हो जाएगा चंद्रलोक की यात्रा। रचनाकार हैं केशव प्रसाद सिंह। प्रश्न नंबर अठारह, हिंदी का प्रथम गद्य काव्य। हिंदी का प्रथम गद्य काव्य कौन सा है? तो साधना। रचनाकार हैं रायकृष्ण दास। रचना काल मतलब रच, समय है रचना का उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी। प्रश्न नंबर उन्नीस, हिंदी की प्रथम ऐतिहासिक कहानी। तो हिंदी की प्रथम ऐतिहासिक कहानी है राखी बंद भाई। रचनाकार हैं वृंदावन लाल वर्मा, उन्नीस सौ नौ ईस्वी में। प्रश्न नंबर बीस, छायावाद का प्रथम काव्य संग्रह। तो छायावाद का प्रथम काव्य संग्रह है झरना। रचनाकार हैं जयशंकर प्रसाद। रचना काल है उन्नीस सौ अठारह ईस्वी।
प्रश्न नंबर इक्कीस, हिंदी की प्रथम अतुकांत रचना। तो हिंदी की प्रथम अतुकांत रचना है प्रेम पथिक। रचनाकार हैं जयशंकर प्रसाद। प्रकाशन वर्ष है 1905 में ब्रज भाषा में, 1905 में ब्रज भाषा में प्रकाशित हुई थी तथा 1913 में खड़ी बोली में प्रकाशित हुई थी। तो ये दो भाषाओं में प्रकाशित हुई थी प्रेम पथिक, जो कि हिंदी की प्रथम अतुकांत रचना है। प्रश्न नंबर 22, खड़ी बोली गद्य की प्रथम रचना। तो खड़ी बोली गद्य की प्रथम रचना कौन सी है? तो है चंद छंद वर्णन की महिमा। रचनाकार हैं गंग कवि। सत्रहवीं शताब्दी में रचना हुई। प्रश्न नंबर तेईस, परिमार्जित या शुद्ध खड़ी बोली गद्य की प्रथम रचना किसे कहेंगे? परिमार्जित या शुद्ध खड़ी बोली गद्य की प्रथम रचना, तो उत्तर हो जाएगा भाषा योग वशिष्ठ। भाषा योग वासिष्ठ है, वशिष्ठ नहीं वासिष्ठ। राम प्रसाद निरंजनी रचनाकार हैं। प्रकाशन वर्ष है सत्रह सौ इकतालीस ईस्वी शुक्ल के अनुसार। मतलब ये कौन माना है इतना सत्रह सौ इकतालीस शुक्ल माने हैं। तो आगे चलते हैं। प्रश्न नंबर चौबीस, छायावाद शब्द का प्रथम प्रयोगकर्ता। छायावाद शब्द का प्रथम प्रयोगकर्ता मतलब सबसे पहले छायावाद शब्द का प्रयोग कौन किया था? तो मुकुटधर पांडे, मुकुटधर पांडे हैं। तो आशा है कि ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। तो यही प्रश्न थे दोस्तों, जो कि बहुत महत्वपूर्ण हैं परीक्षा की दृष्टि से। इसी तरह के आप लोगों को और भी हम प्रश्नों का संकलन कर, करेंगे, इसी तरह का वीडियो आप लोगों को और देंगे। तो यदि ये वीडियो पसंद आया हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इसी तरह के और भी वीडियो देखने के लिए। हम मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।